हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dermicam OC plus cream की। ये एक मेडिसिन है जिसका मेन वर्क है दाद, खुजली या एलर्जी को ठीक करना। 15 ग्राम की इस cream के लिए लगेंगे आपको चौरासी रुपये, जिसे आप किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं या आपको इजली कहीं पर भी अवेलेबल हो जाएगी। बात करें इस cream की तो ये cream को एल्केम लेबोरेटरीज नामक कंपनी बनाती है, जो कि काफ़ी अच्छी और पुरानी है। इस cream के फ़ायदे और नुकसान की पूरी जानकारी दूंगी, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। कॉम्पोजिशन की बात करें तो इस cream में क्लोबेटासोल 0.05% है, माइजोल 2.0% और नियोमाइसिन 0.05% है। इसका मेन यूज है स्किन इन्फेक्शन को दूर करना। ये cream काफ़ी सस्ती है। साथ ही बता दूं, ये सारे इंग्रेडिएंट्स एक स्टीरोइड में आता है, यानी ये स्टीरोइड cream है जिसका आप प्रयोग करके स्किन इन्फेक्शन को दूर कर सकते हैं। फ़ायदे की बात करें इस cream की तो आपको इसमें दाद, खुजली, रेडनेस, स्वेलिंग और जितने भी तरह के झाइयाँ हैं इससे छुटकारा मिलेगा। साथ ही साथ आपकी स्किन में पिंपल हो रही हैं, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, ये इसे रिमूव करता है। साथ ही साथ आपके झाइयाँ भी दूर करती है। प्रयोग करने से पहले एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। कोई भी मेडिसिन या मेडिकेटेड cream बिना डॉक्टर की सलाह के यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें फ़ायदे के साथ साथ आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इसमें आपको जलन हो सकता है, इरिटेशन हो सकता है। इसके अलावा आप जहां लगाएंगे वहां खुजली हो सकती है और कुछ एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है। इसके साथ साथ लगातार प्रयोग करने से आपकी स्किन पतली हो सकती है, लाल हो सकती है या धूप से स्किन जल भी सकती है। तो आप इसे as a fairness cream use ना करें, आप इस cream का प्रयोग करें जहां पर आपको स्किन समस्या है वहीं पर। अब बात करते हैं कौन प्रयोग कर सकते हैं, तो इसे मेल एंड फीमेल दोनों ही प्रयोग कर सकते हैं अपने स्किन के लिए। लेकिन जिनकी उम्र 18 साल से कम है या फिर बच्चे हैं, जो औरत बच्चों को दूध पिलाती है या प्रेग्नेंट है, उनको ये cream यूज़ नहीं करना है सकते हैं। तो इस cream को एडल्ट यूज कर सकते हैं जिनकी उम्र 18 साल से अधिक है। अगर आप इस cream को यूज करना चाहती हैं तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। आप दो टाइम यूज कर सकते हैं, दिन में और रात में। अगर आप चेहरे पर लगाना चाहते हैं तो इसको चेहरे को धोने के बाद ही यूज करें और सुबह आपको इस cream को साफ़ कर लेना है। ये cream बेस्ट है अगर आपको दांत, खुजली, रेडनेस या झाइयाँ संबंधित समस्या है, आप प्रयोग कर सकते हैं और उसका लाभ ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।